आज मैं आपको पापोड़े बताना बताऊंगी मैं इसमें जो चीजे इस्तिमाल होती है वो बताऊं आज कल किराची का मौसम भी बड़ा जबर्दास हो रहा है हलकी हलकी तेज तो नहीं अगर हलकी बुंदावांदी रोज आना सुबा सुबा होना शुरू हो जाती है तो चल टालू लिए शुरू लिए तसे मैंने कटलिया कसफी यह ने सीय खलगे ऑन ध्यु यह किसे रहियरी मिर्च है मुदें हम कातेंगे डीछ मीं यहZe मसाल लीया है मैंने 1 टीजपून नमक 1 टीजपून जीरव सफेद ग५ाटीजफ़न चाटवा लियो है में तेबिल स्पून मैंने पेस्ट लीए है यह सब्सक्रारा जबिल नयन निया founders ओर यह दो राप्तित निया जिसे जिसे मैंने घूढका कूतव कि या मैं मिर्च भरूंगी राध्रम कष्णाइ लीए वन टी स्पून आफ टी स्पून में लिए चाछी मिसाला लिए और यह मैंने मिसाला लिए है दनिया है है तो यह उसे में आपर नमकी जिए मिर्चों में भरेंगे इस पानी इस पैसे अब दिएकले की तो Reynा कि और नमक, जीरा और थोड़ा सा चाट मसाला है, हरी मिर्च का पेस्ट है, ये भी शामिल कर दें, और ये थोड़ा सा खरा धनिया, इसे घोल लेते हैं, इसे ज्यादा पत्ला नहीं करना हमें, थोड़ा थोड़ा पानी डाल के घोलते हैं, हमारा ये बेटर तयार हो गया है, बसमें एक चुटकी, मेठा सोडर डालोंगी, एक चुटकी जादा में, अगर मैं तलूंगी, जब डालूंगी, तो अब हम इसे साइट पे कर देते हैं, और अब हम ये हलमेश हैं, जो मैंने बताया था ने, ये मसाला, इसे हम मिक्स कर ये दनिया सौफ थोड़ी सी है, उटावा चाट मसाला, नमक और खटाई, इन चीज़ों को हम इसे मिक्स करेंगे, तोड़ा सा पानी शामिल करेंगे, इसको मिला लेंगे, मैंने इसमे थोड़ा सा पानी लाला, इसमें लाक मान रहा है, ये पालक को मैंने इस तरह से, काट लिया, डंडी उतार दी इसकी, और ये देखें इस तरह से, और ये बेंगन को मैं गोल-गोल काटूगी, जिस वक्त तलूँगी, उसी वक्त काटूगी, हर इमिर्च को ऐसे पकड़ना, ऐसे बीच में से, काट लेना, अगर आप इसके बीच निकालना चाहें, तो इसक इसमें भर दें, इस तरह से, और इस तरह हम सर निट्रों को इस तरह कट लगाएंगे, और इस तरह से इसको भर देंगे, तो ज़्यों तो ज़्यों सड़ना डाल रही हम, आज हम अधी ही रखेंगे, हम सबसे पहले, आलू के स्लाइस बनाएंगे, तो बेतर में इस तरह आलू को डिप करेंगे, और ऐसे इसमें डालेंगे, इस तरह हम सारे आलू को डिप करते जाएंगे, और इसमें डालते जाएंगे, कि अब यह सावय अगमें डाल दी लिए नहीं करेंगा इसलों जादा मुस्याम करेंगा यह वह दाएट गॉल्डण और निपाल लेंगे लाइंट गोल्डन हो जाएंगे दोनी तरफ से तो हम इसे पलट पलटके देखते रहेंगे किसमिला हमाइ निकाल लेंगे एक गोल्डन हो गये हमारे अलो के पकोड़े और इन्न निकाल लेगे बास दूसरे वाजे डाल देंगे इसके अंदर आज को हमें धीमे ही रखना है कि अंदर से आलू को भी गलाना है तो आपको चूला तेज नहीं करना अपना यह भी आलू के पकोड़े हो गए हमारे इने भी निकाल लेंगे अब हम पालत के बनाएंगे हम पालत के बना रहे हैं बिसमिल्ला करके साबत पत्य बनाने हमने इस तरह बनाएंगे अगर जादा लग जाए तो फड़ा से इसे कर लें अब इसकी स्टाइट चेंज कर देंगे हमारे हो गए पालत के पकोड़े कितने बदस गोल्डन हुए हम इने निकाल लेंगे और इसी तरह हम बाती सब भी बना लेंगे करेंगे और इस तरह डाते जाएंगे करेंगे तरह हम इन नों को मैंने गोल शेब में काटा है गोल इसाजा अच्छा लगते आई हैं अब हम सब बना लेंगे आप रंजानों में बनाईए गए तारी वेज़िटेबल के एक साइंट से हमारे गोल्डन हो गए अब हम इसे टन कर देते हैं करेंगे पाकोड़ी देखें हमारे कितना जबर्दस होगे गोल्डन दिने भी हम निकाल लेंगे अब इसे प्राई कर लो अब हम यह में प्राई कर लो कर दो कर दो कर दो कर दो कर दो को कि कर दो कर दो कि क step ऐह को कि कि अभी हम अभी यांस परी गनाएंगे तुछ मजारक मान रहे हैं हमारे मेर्टी बेजिस तयार होगे तुछ प्याज है इस तरह गोल काट लिए मैंने और इंको इसकर डिस करके बेतंगे और ये इस तरह बनाएंगे यह अनियन के रिंग होगे हमारे इस यह बहुत लबाज़त लगता है इसमिल्ला इर्षान है यह हमारे अनियन रिंग भी तयार होगे यह वैद्धा पर्गर्व बने है इन्हें हम निकाल लेंगे ज़िधी बना ने, उन्हें भी निकाल लिया हमें, और चार पांच किसम पकोड़े बनाए है, यदे हालू के बनाए है, पालक के बनाए है, मिर्चों के बनाए है, और ये हमारे बेंगन के पकोड़े और अन्यंडरी, तो ये मज़ेदार से पकोड़े हमारे तयारे इन्हें आप केचप के साथ खाएं हरी चट्मी के साथ खाएं दही के रायते के साथ खाएं जिससे आपको पसंद उससे खाएं आप यह ज़रूर ट्राई करें आज कल किराची का मोसम भी बड़ा जबरदस हो रहा है तो आप यह पकोड़ों की रेसे पीछ जरूर बनाएं और रमजान में भी मैं इसी तरह से बनाती हूं इस त्यारी में तो आप भी रमजान में भी बनाएंगा इस तरह से और अगर आपको यह हमारी रेसी भी पसंद करें बेल को प्रेस करें लाइक करें शेयर करें दोस्तों से अल्ला पीज़ आपीज़